न्यूस ऐटीन इंडिया सेना के मन मुताबिक नहीं है ये बड़ी खबर सुन लीजिए अब तक जो नतीजे आए उसमें सबसे ज्यादा उन उम्मीदवारों का बोल बाला है जो इमरान खान के समर्थन से मैदान में उतरे हुए है जो इमरान खान की पार्टी तहरी के इंसाफ से जुड़े हुए है जिने अपनी पार्टी के सिंबल पर जुनाव लड़ने की अजासत नहीं मिली तो निर्दलिये मैदान में उतराए और आकरे आपको देखने चाहिए नवाज शरीफ की पार्टी को 50 सीटों पर जीत हासल हुई है बिलावल भुट्टों की पार्टी 40 पर और अन्य के खाते में 8 सीटे इस वक्त पाकिस्तान नाशनल अस्टेम्ली में 173 सीटों पर ये इस वक्त मुकाबला 75 सीटों पर इमरान के समर्थकों ने जीत दर्ज की है तो शरीफ की पार्टी दूसरे नमबर पर इस वक्त दिखाई दे रही है और इसलिए हर कोई ये कह रहा है कि जो सेना चाहती थी क्या वाकी वो नहीं हुआ नवाज शरीफ की पार्टी पी एमेल नून ने 50 सीटे अब तक जीत ली है और बिलावल भुटो की पार्टी पी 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 ने 40 सीटों पर जीत दर्ज कर ली है जैसा मैंना आपको बताया ये तीन तस्वीरे टेलिविजन स्क्रीन पर आपके सामने अला कि जो तीसनी तस्वीर है उसमें आपको टौकीर रजा नजर आ रहे हैं तीन तस्वीरे माफी चाहती हों, दो तस्वीरे पाकिस्तान से थी, और इस वक्त आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में भी चाहे वो हल्दवानी हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश में बुल्डोजर का आक्शन हो, तौकीर रजा बार-बार ये कह रहे हैं कि मैं गिरफतारी दूंगा, उस बड़ी खबर पर हम जाएंगे, लेकिन फिलाल आपके सामने जो पाकिस्तान से बड़ा खेला हो गया है, पाकिस्तान नाशनल असेम्बली में इस वक्त अगर सबसे ज्यादा जीत का पर्चम लहराता हुआ, कोई चहरा नजर आ रहा है, तो वो इंडिपेंडन्स कैंडिडेट्स हैं, जो समर्थन लिये हुए हैं इमराम खान का, इमराम खान इस वक्त जे बड़ा बाया, येस वी लव यू, तो उन्होंने का तो आई लव यू टू, लेकिन ये आई लव यू टू, इस वक्त आकडों में तबदील होता हुआ, नजर नहीं आ रहा है, हमारे साथ रक्षा विशेशग्य, करनल आरेसन सिंग साहब जुड़ चुके हैं, और पाकिस् समर तक 75 पर हमें देख रहे हैं, नवाज 50 पर, बिलावल 40 पर और अन जो है वो 8 पर, जी बहुत शुक्रिया, देखें, ये बिल्कुल इस वक्त जो आप बात कर रही हैं, ठीक है, को 75 के करीब पाकिस्दान तरीके इनसाफ है, 50 के से जादा मुस्लिम लिग नवाज है, और 40 के करीब जो है, वो पीपल्स पार्टी है, तो सिचुएशन यही नजर आ रही है, कि सारी सियसी जमातें कोलेशन बनाएंगी, माइनस इंडिपेंडेंट्स जो के इमरान खान के हैं, फिलाल तो यही नजर आ रहा है, लेकिन क्या सिचुएशन बिल्ड होती है, क्या पीपल् परान खान एक तरफ नजर आ रहे हैं, लगता तो यही है, लगता तो यही है, उके, इसका मतलब यह कि जो कहा जा रहा था कि सेना चाहती है, कि नवाज शरीफ एक बार कुर्सी पर काबिस हो जाए, वो होता हुआ भी नहीं दिख रहा है, नहीं, अवाम ने उनको इतने वो ले सकती है, 20, 25, 30, 40, कितनी लेती है, और इंडिपेंडेंट्स जो के तहरीके इंसाफ के हैं, वो कितने बनते हैं, यह सो पॉलिंग स्टेशन है, उसका रिजल्ट आने के बाद पता चलेगा, अभी तो अभी रिजल्ट पूरे नहीं आए, मेरा ख्याल लागल है, दो जीमा, जीके साथ बिलकुल सहमत हो, यह कोईलेशन गवर्मेंट बनेगी, और यह जान ले कि इनकी जो एलेक्शन्स जो है, मुझे इस बात में कोई हिचक नहीं है, कहने में कि वो बाहर से स्क्रिप्टिड होती है, और इनका बिलकुल साफ है कहना कि यह कोईलेशन सरकार ब बने या नवा शरीफ की बने, लेकिन बनेगी कोईलेशन, दूसरी बात क्या है कि यह जो इंडिपेंडेंट्स के रूप में जो जीते हैं, पीटी आई के लोक, अब बाजार खुल जाएगी थोड़े देर के बाद लिया का रुबिया जी, और आप देखेगा कि अब बाज लेकिन चीमा साहब मेरी बात से सहमत होंगे, कि आज तक मैंने ऐसे इतना बड़ा वेव, जब मैं रिलेटिव टर्म्स में बात कर रहा हूं, किसी एक लीडर के फेवर में मैंने नहीं देखा है, जितना अभी इमरान खान के मैंने फेवर में देखा है, करणल सिंग रोक रह आगी लेकर जा रही हूं, कि किताब भी लिखी है, लेकिन ऐसी वेव, कमर भाई, मतलब किसी नेता के लिए पाकिस्तान में नजर नहीं आई है, इन फाक्ट कहते हैं, कि अगर सेना चाले, तो पत्ता नहीं हिलेगा, लेकिन यहां पर मानना पड़ेगा, कि इमरान ने वो है, और रिलिजिस नेशनलिजम की वो बात करते हैं, और वो इन चीजों की जो बात करते हैं, लोगों ने ये चीज़ें बाय की हैं, और पाकिस्तान की अंदर एक तासुर है, इस हवाले से जो मजभी सियासी जमाते थी, उन्हों ने एक महौल बनाया हुआ है, एंटी वेस् इमरान खान ने उसको कैश की है, नॉर्मली अगर देखा जाये तो पाकिस्तानी लोगों ने इमरान खान को इसलिए वोट नहीं किया, कि उन्होंने बड़े डिवेल्मेंट के काम किये हैं, या वो बड़ा को हिस्टॉरीकली पाकिस्तान की एकॉनिमी को रिफॉर्म कर पड कि हमने जाना किस तरफ है और हमें चाहिए क्या, तो लेकिन ये मानना पड़ेगा, ये बात तो आप से बहतर कोई नहीं जानेगा, हम तो दूर से देखने वाले लोग हैं, कि डिवलप्मेंट की बात कैसे करें, पहले इतना जो गड़ा यहां पर खोदा गया है, पहले वो तो भर देना आदमी, उसके बाद आप पुल की बात करेंगे, ब्रिज की बात करेंगे, सड़क की बात करेंगे, अभी तो गड़े में हैं, पूरी की पूरी जमूरियत, और ये मुझे आपको बतानी की ज़रूत नहीं है, आप खोद ये मानते हैं, कि वहां हर बार जनरल इ नहीं है, कि देखें, हर दफ़ा, जब इमरान खान उपोजिशन में होते हैं, तो वो कहते हैं, जी दूसरों ने लेक्शन चोरी किये, अभी जब वो उपोजिशन में होंगे, तो वो कहेंगे, दूसरों ने लेक्शन चोरी किये, मैं इस सेंस में ये कह रहा हूँ, कि कोई भी political party पाकिस्तان में इसको नहीं मांती जो भी वो एलिक्षन हारते हैं जीतने वाला मानता है हारने वाला नहीं मानता ही इस शुरू से रवायत रही है लेकिन जो बात की जा रही है उनके popular narrative की कि क्यों लोग उनको follow करते है मैं समझता हूँ कि वो उनका जो उनकी जो पॉपुलारिटी है वो सिरफ और सिरफ तीन चार चीजों पर है जिसके मैंने जिकर किया है कि वो एक एंटी स्टैबलिश्मेंट बियानिया उन्होंने लिया और वो कह देते कि अमरीका और फौज ने मुझे मिलके निगाला है यह है जिसको वो प्रूव करना चाहते थे लिए लिए कमर भाई आप यह कह रहे हैं कि उन्होंने एक नारेटिव बना दिया है परसेप्शन क्रियेट कर लिया और पाकिसान की अवाम उस परसेप्शन के साथ जाती हुई दिख रही है करनल सिंग डू अग्री विद इस मतलब वो इम्रान खान जो कहते हैं सेना करप्थ है झाल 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 झाल